हेलो दोस्तों, Kavya kitchen में आप सभी का स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो आज हम बनाएंगे दीपावली स्पेशल rasmalai, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। हमारे यहाँ दीपावली में ये ज़रूर बनती है, सभी को पसंद आती है। बनाना भी बहुत ही आसान है। तो आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं rasmalai. तो यहाँ पे हमने डेढ़ लीटर दूध लिया है, गाय का दूध लिया है। और दूध को हम पहले अच्छे से बॉयल करने देंगे, अच्छे से उबालने देंगे। जब तक दूध अच्छे से उबल रहा है, इधर हमने लिया विनेगर। तो हम इसमें दो चम्मच वाइट विनेगर में एक कप पूरा पानी डालेंगे। तो हमने अंदाजे में लिया, आप दो चम्मच नाप के लीजिए। तो दो चम्मच, बड़ा दो चम्मच हमने लिया है वाइट विनेगर। उसमें हम पूरा एक कप पानी भर देंगे और उससे हम दूध को फाड़ेंगे। तो आप चाहो तो नींबू से भी फाड़ सकते हो, पर दूध जो विनेगर होता है ना, इससे आसानी से जल्दी से फट जाता है दूध, तो इसलिए हमने विनेगर लिया। तो दूध अच्छे से गर्म हो गया है, यानी बॉयल हो गया, तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा दूध डालते जाएंगे, सॉरी विनेगर डालते जाएंगे, विनेगर वाला पानी, और उसको हम चलाते रहेंगे कंटिन्यू। देखिए बहुत जल्दी से छेना एकदम अलग हो जाता है, दूध अलग हो जाता है, पानी अलग हो जाता है। और गाय का दूध हमने इसलिए लिया कि गाय का दूध जो होता है ना, हल्का होता है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर चिकना नहीं होता है। तो इससे क्या होता है कि काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं, जल्दी से फटते नहीं हैं जो हम जब इसको चाशनी में डालते हैं। तो आप गाय का दूध लीजिए, गाय के दूध से काफ़ी अच्छी rasmalai बनती है। देखिए थोड़ा थोड़ा हम दूध, ये जो हमने लिया है विनेगर, वो डाल रहे हैं। और देखिए जो इसके दूध है फटना स्टार्ट हो गया, तो हम थोड़ा थोड़ा करके डालें, एक बार की हमें नहीं डालना है। देखिए थोड़ा थोड़ा डाल रहे हैं और पूरा अच्छे से दूध जो है फट गया। देखिए विनेगर डालने से यही होता है कि जल्दी से फट जाता है। तो दूध जो अच्छे से इसका छेना निकल गया, तब हम छन्नी में छान लेंगे। तो छन्नी हमने लिए, इस टाइप से छन्नी पे आप पूरा जितना भी है विनेगर, पहले हमने जो ये छेना छान करके उसका जो पानी ना, आप पानी जो है इसका फेंकिए नहीं, क्योंकि ये पानी काफ़ी हेल्दी भी होता है। तो आप इससे किसी ग्रेवी सब्जी बना रहे हो तो उसमें डाल सकते हो या आटा गूँथ सकते हो, बहुत सॉफ्ट रोटियां बनती हैं। तो ये पानी को आप फेंकिए नहीं, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। तो पानी हम अलग में रखेंगे और एक भगोने में हम ये छन्नी फिर से रखेंगे, उसके ऊपर हम पानी डालेंगे ताकि इसका जो विनेगर का खट्टापन है वो निकल जाए। तो इसके अंदर हम पानी डाल करके इसको अच्छे से चला देंगे ताकि इसका जितना भी खट्टापन है विनेगर का, तो इसके अंदर हमने एक गिलास पानी डाल करके इसको अच्छे से हमने चला दिया ताकि इसके अंदर जो खट्टापन हो वो निकल जाए विनेगर का, वरना जो rasmalai वो अच्छी नहीं बनेगी। इसके इसको हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए। बहुत ज़्यादा इसका पानी भी हम नहीं निकालेंगे, पर इसका जितना भी पानी है अच्छे से हम निचोड़ करके एक किसी हैंकी में बांध करके आप रख दीजिए पाँच से दस मिनट के लिए। इसका जितना भी पानी है जब निकल जाएगा ना, तो एक हमने देखिए थाली ली है। थाली में आप चाहो तो हाथ से, हथेली से अच्छे से इस टाइप से मैश कर सकते हो। अगर आप हथेली से नहीं मैश करना चाहते हो तो आप इसको मिक्सचर जार में डाल करके पूरा और उसको एक बार चला दीजिए, मतलब रुक रुक के चलाना। देखिए इस मिक्सचर जार में हमने थोड़ी सी चीनी पीस ली थी पहले, तो वैसी मिक्सचर जार में हमने डाल दिया है। तो इसमें डाल करके हमें थोड़ा थोड़ा रुक रुक के चलाना है। और बहुत ही देखिए जो हमने ये पनीर या छेना निकाला है, काफ़ी सॉफ्ट देखिए हो गया। बिल्कुल भी इसको हाथ से मैश करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि जब हाथ से मैश करते हैं तो काफ़ी टाइम लग जाता है। तो आप इसे मिक्सी में कर लीजिए एक बार, मुश्किल से तीन से चार मिनट करना होता है, मगर रुक रुक के एक बार की कंटिन्यू हमें नहीं चलाना है, रुक रुक के चलाना है। तो इससे क्या होगा, बिल्कुल भी हथेली से देखिए मसलना नहीं पड़ता, वरना आप हथे हथेली से मसलना पड़ता। और देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट ये छेना हो गया। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर, तो इससे काफ़ी अच्छी बनती हैं। तो इसके लिए हमने कॉर्नफ्लावर लिया, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो, पर हम इसके अंदर सिर्फ दो चम्मच कॉर्नफ्लावर लेंगे, छोटे दो चम्मच। देखिए इतना लिया ना, तो हमने नाप करके चम्मच से हम दिखा रहे हैं आपको, सिर्फ दो चम्मच लेंगे। आप चाहो तो एक चम्मच छोटा डाल सकते हो, जो छोटा वाला चम्मच होता है ना, उससे हमने दो चम्मच लिया है, तो दो चम्मच हम लेंगे, बाकी जो है कॉर्नफ्लावर रख देंगे और उसको हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें जो ये हमने छेना निकाला ना, इसके अंदर अच्छे से कॉर्नफ्लावर जो है मिक्स कर देंगे। इससे बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती हैं, काफ़ी स्पॉन्जी बनती हैं। तो हमने मिक्स किया, आप चाहो तो ना भी मिक्स करिए, बगैर आप कॉर्नफ्लावर डाले बनाई वो भी बहुत ही अच्छी बनती है, पर हमने थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डाला है इसके अंदर। तो इससे पहले ना मैंने छेने के रसगुल्ले बनाए, छेने की लड्डू बनाए, बहुत सी रेसिपी मैंने छेने छेने की शेयर भी की है आपके साथ में, उन सभी का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट डो इसका बन। तो इधर हमने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में हम एक कटोरी चीनी डालेंगे और उसमें हम पानी डालेंगे। इसकी हमें चाशनी नहीं बनानी, बस इतना कि चीनी जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए। एक गिलास हमने पानी डाल दिया और चीनी को हम अच्छे से बॉयल आने देंगे। इसमें हम हरी इलायची जो है उसको डाल देना है, इससे इसका टेस्ट जो है काफ़ी अच्छा आ जाता है। और बस हम इतना करेंगे कि जो चीनी है अच्छे से मेल्ट हो जाए पूरी, यानी कि हमें बस चीनी को घोल लेना है। तो गर्म पानी में जल्दी से अच्छे से ये चीनी जो है बहुत जल्दी से मेल्ट होती है, जब तक चीनी का अच्छे से घुल रही है। इधर हमने जो इस जो छेना तैयार किया इसके छोटे छोटे से बॉल बना करके हल्के हाथों से चपटा कर देंगे। अभी आपको लग रहा है कि छोटे में जब बड़े मतलब हम चाशनी में डालेंगे ना और जब पकेंगे तो काफ़ी फूल के बड़े हो जाते हैं। तो इसकी साइज़ मीडियम हमने रखी, पर साइज़ थोड़ी बहुत आप कम ज़्यादा कर सकते हो। तो इस टाइप से देखिए हमने जितने भी इसके हमने छेने के ये थे बना लिए हैं, पूरे बना के हमने रख लिया। इधर जो चाशनी ना देखिए काफ़ी अच्छे से बॉयल करने लगे, लेकिन हमें इतना कि चाशनी अच्छे से उबलने लगे। इसके अंदर हम एक एक करके जितने भी हैं इसको डाल करके उसके बाद हम ढक देंगे। ढक करके चार से पाँच मिनट के इसको हम हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे। हाई फ्लेम पे पका करके इसको हम पहले ढक देना है। हाई फ्लेम पे हम इसको पाँच मिनट के लिए कम से कम पकाएंगे। तो देखिए हम पाँच मिनट बाद आपको दिखा रहे हैं, ये बिल्कुल भी फटी नहीं है कहीं से, ना कुछ टूटी है। और देखिए काफ़ी सब ऊपर आ गई तली के, ये जो है बन के तैयार हो गई है rasmalai. तो इसको हम ढक करके यूँ ही रख देंगे। अभी तुरंत नहीं टच करेंगे क्योंकि गर्म है तो टूटने का डर है, तो इसको हम रख देंगे।
तो rasmalai में जो दूध डालते हैं ना, वही उसका जो फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इसके लिए हमने क्या किया, एक कप हमने दूध लिया है, एक बड़ा कप हमने दूध लिया है कॉफ़ी वाला। और इधर दूध हम बॉयल करना है जब तक तब तक हमने दो चम्मच, सिर्फ छोटे दो चम्मच हमने लिया है मिल्क पाउडर। उसमें हम आधा कप दूध डाल के मिल्क पाउडर को हम अच्छे से घोल देंगे। मिल्क पाउडर से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दूध थोड़ा सा हल्का सा गाढ़ा हो जाता है तो बहुत ही अच्छा लगता है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है दूध को बॉयल करने में, इसलिए हमने मिल्क पाउडर इसके अंदर डाला है। आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। अब चीज जब दूध अच्छे से बॉयल हो गया तो इसके अंदर हमने चीनी डाल दी है और चीनी डालने के बाद में हम इसमें डाल देंगे जो हमने दूध वाला रखा था ना मिक्स करके दूध और मिल्क पाउडर का घोल, वो हम डाल देंगे। और डालने के बाद हम इसको अच्छे से चलाते हैं। दूध और मिल्क पाउडर हमने इसलिए पहले घोल लिया ताकि उसके अंदर लम्स ना पड़े, तो इसलिए हमने घोला। अगर आप डायरेक्ट डाल दोगे तो इसमें लम्स पड़ने का डर होता है, इसलिए हमने पहले घोल दिया। थोड़ा सा हमने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया और थोड़े से हमने ड्राई फ्रूट्स डाले। इसमें हमने काजू और पिस्ता हमने डाल दिया। ड्राई फ्रूट्स आप कोई भी डाल सकते हो, जो भी आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हो। और थोड़ा सा हम इसके अंदर केसर डालेंगे। केसर का कलर बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप इसके अंदर फूड कलर डाल सकते हो, थोड़ी सी हल्दी भी आप डाल सकते हो कलर के लिए। पर हमने देखिए केसर डाला, केसर से इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है, काफ़ी टेस्टी भी लगता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है। पर अगर केसर नहीं है आपके पास में तो आप इसमें फूड कलर वगैरह भी डाल सकते हो। देखिए बन गया, अब इसको रख देंगे हम। जब ये ठंडा हो गया ना तब हमने देखिए जो हमने बनाई थी ये rasmalai, बिल्कुल भी देखिए कहीं से नहीं फटी, काफ़ी सॉफ्ट बनी है। अब हाँ, तो जितनी भी rasmalai है, rasmalai भी अच्छे से ठंडे हो गए, जो दूध है ना ये भी ठंडा हो गया, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं है दूध, तो हल्का ठंडा है। तो इसी में जितनी भी rasmalai हम एक एक करके डाल देंगे। उसके डालने के बाद में हम इसको रख देंगे, क्योंकि rasmalai ना ठंडी अच्छी लगती है खाने में, तो इसको हम रख देंगे। तो आप चाहो तो फ्रिज में रख सकते हो या एक घंटे के लिए आप बाहर रख दीजिए, ताकि जिसके अंदर दूध जो हमने ये बनाया ना काफ़ी अंदर तक सोख ले। उसका देखिए हम आपको दिखा रहे हैं एक घंटे बाद, एक घंटे हमने इसको फ्रिज में रख दिया तो इससे जब ठंडा होता है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। देखिए हम आपको तोड़ के दिखा रहे हैं कितनी ज़्यादा ये सॉफ्ट बनी है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुई। तो हम आपको देखिए सर्व करके दिखा रहे हैं कि कितनी सॉफ्ट ये rasmalai बन के तैयार हुई है। बहुत ही आसान सी recipe है ये, बीस मिनट के अंदर ये recipe बन के तैयार हो जाती है, बहुत टाइम नहीं लगता। तो आप इसे एक बार मिक्सी में बना कर देखिएगा, मिक्सी में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और बनाना बहुत ही आसान, क्योंकि इसके अंदर जो टाइम लगता है बस जो छेने को अच्छे से मैश करने में लगता है वही टाइम लगता है, बाकी टाइम नहीं लगता। तो थोड़ा सा इसको हमने पिस्ता से गार्निश किया, क्योंकि पिस्ता से काफ़ी एक तो टेस्टी होता ही है, साथ में देखने में बहुत अच्छा लगता है, इसलिए हमने पिस्ता से इसको गार्निश किया। केसर से इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है और इस, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो आप इस दीपावली पे ट्राई करिए, या कोई आपके घर में गेट टुगेदर है, बर्थडे पार्टी है, किटी पार्टी, उसमें आप बना सकते हो। बहुत ही आसान सी recipe, सिर्फ दो चीज़ों से बन के तैयार हुई है, दूध और चीनी से। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो like करिएगा, चैनल को subscribe कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आप हमें Facebook, Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।